Hello friends, अब का मारे उडूचानल स्वागत है, आज हम बात करेंगे CMA, Cost Accounting Model में से, Process Costing Chapter में से, Leic Station No.26 के बारे में, चलिए, Leic Station No.26 के आपे उसके बारे में देख लेते हैं, यहाँ पर हमको तीन प्रोसेस दियुए है, A, B, and C, ओके यहाँ पर सबसे पहले हमको कितने inputs इंट्रो आगे हमको क्या क्या चीज़े दियुए है कि भी, सेंट्री मेटरियल है, डायरेक लेबर है, एक्सपेंस है, फूर तीनो प्रोसेस के लिए, इसके आगे हमको क्या चीज़े दियुए है, वेस्ट इशो प्रोसेस ए के लिए दिया हुए, नॉर्मल लोस का परसेंटेज, A and B के लिए दिया हुए, यह के लिए नहीं दिया हुए, इसके आगे हमको इसके स्क्राइप वैल्यू भी दी हुए A, B and C के लिए है, ओके चली, इसके आगे हमको क्या इन्फोर्मेशन दियुए, ओवर हेट चे बारे में इन्फोर्मेशन लिखे है कि भी, डायरेक लेबर के ह 20 परसेंट प्रॉफिट है तो यहां पर 10 रूपिज सेल्स की प्राइस है उसमें तो रूपिज प्रॉफिट निकल देंगे तो हमको पर यूनिट कॉस्ट मिल जाएगी वह आएगी एट रूपिज ओक चलिये को क्या फेंडाट करना कि परसेंटेज ओफ लॉफ बिप dobrze सिझ्ट कि यहां पर नापको बिताये थे यहां पर संटेजेज ओदियेौख का सी के के लिए नहीं दियी हो सबसे पहले हैppen सबसे पहले हम प्रेपार कर लेते हैं प्रोसेस ए बी एंड़ सी अकाउंट ओके तो यहां पर लिखा हुआ आएगे भई सबसे पहले हम यहां पर जितने भी यूनिट इंट्रोडिउस किये हुए उसके बारे में इंफॉर्मेशन लिखेंगे भी यहां पर टेन ताउजन यूनिट है ओके इसको मुल्टिकला कर देंगे 1.10 से तो हमको इसकी अमाट मिल जाएगी इसका अगया एडिशनल माट्रियल सब्सक्राइब के बारे में इंफॉर्मेशन पुट कर दीजिए डेविट साइड चलिए अब हम क्रेडिट सेड आ जाते हैं तो यहां पर इंपूट के 5% है तो हमको नॉर्मल लोस का यूनिट मिल जाएगा इसको स्क्रेप वैल्यू के साथ मिल कर देंगे तो हमको नॉर्म 3500 Units मिल जाएगा जो यहां पे सब्सक्राइस्विन में करतेंगे यहन सकीमाउट भी बैलनसिंग फिगर की कियां माउट ही हição कि में इसको वह पर औरो हुग कर देंगो सकdefense में में मैंट्रियल इसक्राइबर एक्सपेंस हैंड और यहश्-ट इनफॉमेशन डिए इफ्स कर देंगे निए इन्पुट के जो कुछ भी हम 4% करेंगे तो हमको प्रोसेस बी के लिए नॉर्मल उसके मिल जाएगे वह आया है एमोटलोच कर देंगे तो हमको घान्सपर टू टू प्रोसेस सी अकॉण्ट के लिए अमोट ही मिल जाएगी होकि यहाँ पर हमने इसको यहाँ पर ट्रैंसपर करें दिया हे डेटि साट ऑर के ट्रैंसपर प्रोसेस बी लिगते दुन के दुनों चीज़े हमने यहां पर लिख दी है उसके बाद में material लेबर डारेक एक्सपैंस और एड की इंफॉमेशन पूट कर दिये चलिए अब मैंन बाता दिये जो हमको यहां पर फाइंड आउड करना है नॉर्मल लोस ओके तो यहां पर हमरे पास नॉर्मल लोस हमको question में नहीं दिया हुए इसलिए यहां पर हमने एक्स यूनिट अज्यूम कर लिया है और इसी एक्स को हम इसके स्क्रैप पर लिए 1 रुपीज उससे मल्टिकलाय करेंगे तो हमको उसका ही अमोट भी मिल जाएगी एक्स रुपीज ओके चलिए अब हम बात करेंगे transfer to finish stock account ओके तो हमने यहां पर सबसे पहले बात की थी question में कि हमको sales price per unit 10 रुपीज दियो इसमें से 20% profit less करेंगे तो cost की per unit हमको price मिल जाएगी हुआ है 8 रुपीज ओके 8 को हम मल्टिकलाय कर देते हैं यहां किस से तो वह भी उसकी unit less कर देते दिए यहां पर हमरे पास ही नहीं हमने आजूम किया है एक्स को ओके इन दोनों को यह दी मल्टिकलाय कर देते हैं एक्स इंटू इस यूनिट ओके तो हमको क्या मिल जाएगा जो कुछ भी finish stock की amount है वो मिल सकती है ओके इसको हम दूसरी तरह से भी लग सकते है कि डेबिट सेट का टोटल है 68,088 रूपीस हो कि उसमें से नॉर्मल लोस्ट के मोट लेस कर देते हैं तो यहां पर हमरे पास एक्स रूपीस है तो उस प्रकार से भी हमको transfer to finish stock की amount मिल सकते हो के चलिए यहां पर एक्स की value क्या आएगी वह सबसे पहले देख लेते हैं यह के लिए कि 68,088 रूपीस हो के इसको दूसरी तरह से भी लिख सकते हैं वह भी में आपको बताया थे कभी 8 इंटू दिस यूनिट ओके 99,120 माइनस एक्स यूनिट ओके चाहिए इसको हम सिम्क्लिफाय करते हैं तो यहां पर एक्स इंटू एट करेंगे तो हमको क्या मिलेगा माइनस 8 एक्स एन इन दों का टोटल करें मवल्टिकलिकेशन करेंगे introducing to 9,120 तो हमको को कितना है मिलेंगे 72,960 ओके यह पार एक्स माइनस में है इकवल के साइड ऐंगे तो क्या हो जाएंगे क्लास हो जाएगे ओके तो 8x यहां पर अल्रेडी माइनस एक्स है तो 8x में से 7x निकल जाएगा तो क्या बचेगा 7x ओके यह अमाउट जो किछ भी है हमारे पास 68,000 8800 ओक्वल्स के उस साइट जाएगे तो माइनस हो जाएगा ओके तो कितने अमाउट मिलेगे 4872 ओके यहां पर एक्स सेवन में उस साइड जाएगा तो डिविजन में आ जाएगा ओके तो हमको कितने हैं हमको कितने यूनिट मिले हैं यहां पर 696 यूनिट ओके इसको मटकला कर देंगे वन रूपेस से तो यहां पर नॉर्मल लूस के अमाट मिल जाएगी 696 रूपेस ओके चलिए अब हम इसके आगे बात करेंगे यहां पर हम फिनिश टूप की यूनिट के बारे में ओके तो यहां पर हम अरे पास 9,120 है उसमें से 696 लेस कर देंगे यूनिट तो हमको इसके यूनिट कितने मिलेंगे 8,424 यूनिट ओके चलिए इसके आगे हम क्या बात करेंगे यहां पर डेबिट सैट का टोटल है यह 68,808 ओके उसमें से हम 9,696 को लेस करेंगे तो हमको यहां पर बैलेंसिंग यहां पर हमको फिनिश टूप की अम ओड भी मिल जाएगी वो कितने आएगी 67,392 ओके इसके हम दूसरी तरह से भी स्वाल कर सकते कि यहां पर 8 इंटू 8,424 को मुल्टिप्ला करेंगे तो भी हमको यहां पर फिनिश टूप की अमाउट मिल जाएगी ओके चलिए अब हम इसके आगे हमारा हमको एक और भी क्वेशन जो हमारा माइन क्वेशन है वो बाक हमलोस के वाई 696 ओके इसको हम डिवाड करेंगे किस से तो यहां पर हमारे पास इंपूट है उससे वह हमारे पास कितने है कि भी 9,120 ओके मल्टिकलाई बाइ 100 तो हमको इसके परसेंटेज मिल जाएगे 7.63 ओके आप इसको क्रोस चेक भी कर सकते हैं यहां पर हमारे पास है 9, 10,120 उसको मल्टिकलाई कर दीजी इस परसेंटेज जे तो आपको इतने ही यूनिट मेलेंगे ओके 6,696 यूनिट ओके तो आप इस प्रकार से इलिस्टेशन नुम्रे 26 स्वाल कर सकते हैं यहां आपको इसके अंदर को डावड लगे तुमझे काउंट वोक्स के अंदर विडियो